Good morning everyone, welcome to GRS Technical. तो कैसे हो आप सब? आज की इस वीडियो में हम कवर अप करने वाले हैं लेटर राइटिंग। सो आज की इस वीडियो को आप सभी लास्ट तक देखिएगा और वीडियो हेल्पफुल होती हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम कवर अप करने वाले हैं write an application to the head master for sick leave. ठीक है, आप बीमार हो और इस कारण से आप अपना स्कूल कॉलेज अटेंड नहीं कर पा रहे हो, इस वजह से आपको अपने हेडमास्टर को एप्लीकेशन लिखना है। तो हम किस तरीके से लिखेंगे इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में बताऊंगी, तो प्लीज़ वीडियो को आप लोग लास्ट तक देखिएगा और वीडियो हेल्पफुल होती हो तो लाइक ज़रूर करिएगा, साथ ही सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करिएगा। चलिए फ्रेंड्स, बिना समय गंवाए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चंस तो आप लोगों ने बिल्कुल देख ही लिया होगा अच्छे से। अब हम जानते हैं कि आपको किस तरीके से इस एप्लीकेशन को लिखना होता है। सबसे पहले हम लिखेंगे टू। टू लिखने के बाद हम यहाँ पे लिखेंगे दी हेडमास्टर। ठीक है, अगर आपसे क्वेश्चन में पूछा जा रहा है write an application to the principal for sick leave, तो आप यहाँ पे टू the principal लिखेंगे, हेडमास्टर नहीं लिखेंगे। आपके क्वेश्चन में अगर हेडमास्टर है तो ही आपको हेडमास्टर लिखना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपने स्कूल का नाम लिखना है। ठीक है, हमारा जो स्कूल रहता था तो हमने उस स्कूल का नाम लिखा है। आपका जो भी स्कूल है आप अपने स्कूल का नाम लिख सकते हैं। आपको यहाँ पे अपने स्कूल का नाम लिखना है। आपका स्कूल कौन से सिटी में है, कौन से स्टेट में है, वो लिखना है। उसके बाद फिर आपको यहाँ पर एक लाइन लीव कर देना है, आपको एक लाइन छोड़ देना है। यहाँ पर एक लाइन लीव कर देने के बाद हम यहाँ पे लिखेंगे सब्जेक्ट। देखिए सब्जेक्ट जो होता है उसमें आपको बिल्कुल क्लियरली बताना होता है कम शब्दों में कि आप इस एप्लीकेशन को लिखने का आपका पर्पस क्या है, क्यों लिख रहे हो आप इस एप्लीकेशन को, आप इस लेटर को क्यों लिख रहे हैं। तो इस लेटर को लिखने का आपका जो भी पर्पस है वो आपको सब्जेक्ट में शॉर्ट में बताना होता है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे एप्लीकेशन फॉर सिक लीव। ठीक है, आप बीमार हो इस कारण से आपको छुट्टी चाहिए, इस वजह से हम ये एप्लीकेशन लिख रहे हैं, तो हम लिखेंगे एप्लीकेशन फॉर सिक लीव। उसके बाद फिर आपको यहाँ पे एक लाइन लीव कर देना है। एक लाइन लीव कर देने के बाद हम यहाँ पे लिखेंगे रेस्पेक्टेड सर। रेस्पेक्टेड सर लिखने के बाद हम एक पैरा जो चेंज करेंगे, फिर हम यहाँ पे लिखेंगे बॉडी। बॉडी में हम लिखेंगे I beg to say that I am ill, I can not come to school to three to four days, यानी कि मैं बहुत ही बीमार हूँ और जिस वजह से मैं तीन से चार दिनों के लिए स्कूल नहीं आ सकता हूँ या स्कूल नहीं आ सकती हूँ। So kindly allow me leave for few days, I shall be highly obliged, यानी कि मैं कुछ दिनों तक नहीं आ सकती हूँ या नहीं आ सकता हूँ, तो कृपा करें मुझे छुट्टी देने की। उसके बाद फिर आपको यहाँ पे एक पैरा को चेंज करना है, फिर हम लिखेंगे thanking you ahead of time. उसके बाद आपको एक लाइन को यहाँ पे फिर से चेंज करना है, एक लाइन छोड़ देंगे, फिर हम यहाँ पे लिखेंगे योर्स फेथफुली। योर्स फेथफुली लिखेंगे। फिर अपना पूरा नाम आपको लिखना है, अपने क्लास और सेक्शन का नाम लिखना है, अपना रोल नंबर लिखना है और फिर आपको करंट डेट लिखना है। ठीक है, तो इसी के साथ जय हिंद, वंदे मातरम, नमस्कार।